एक जुलाई को रात नौ बजे के एक कार्यक्रम में एक चैनल ने हमारे नेता श्री राहुल गांधी से संबंधित एक वीडियो प्रसारित किया था और फिर उस वीडियो को भारतीय जनता पार्टी के कई नेताओं ने भी साझा किया। वास्तविक वीडियो में श्री राहुल गांधी अपने वायनाड कार्यक्रम में एसएफआई द्वारा की गई हिंसा का जिक्र कर रहे थे, लेकिन उनके बयान को इस चैनल ने बड़े शातिराना ढंग से काट छाट कर उदयपुर में हुई कन्हैयालाल की नृशंस हत्या से जोड़कर दिखाया। जब यह वीडियो प्रसारित हुआ तो हमारे कुछ साथियों ने, मैंने खुद ने, हम सब ने सोशल मीडिया पर अपनी आपत्ति दर्ज कराई, रात ही को करवाई। हमने यह बताया कि वीडियो भ्रामक है और इसे गलत संदर्भ में प्रस्तुत किया जा रहा है। आपत्ति दर्ज कराने के बाद भी उस चैनल ने माफी तो मांग ली, लेकिन भाजपा के नेता अभी भी राहुल जी की छवि खराब करने के लिए उस वीडियो को सर्कुलेट कर रहे हैं। आप उनके सोशल मीडिया हैंडल्स पे जाइए, अभी भी वो वीडियो मौजूद है। सर्कुलेट करने वालों में प्रमुख हैं, विडंबना की बात है, सूचना एवं प्रसारण मंत्री रहे हुए हैं राज्यवर्धन राठौड़ जी और अन्य नेता भी हैं। यह स्पष्ट होने के बाद भी कि यह वीडियो भ्रामक है, भाजपा के सांसद, पूर्व सूचना एवं प्रसारण मंत्री, मैं दोहराऊंगा उनका यह पद भले पूर्व है, बड़े अभूतपूर्व व्यक्ति हैं, भूतपूर्व सूचना एवं प्रसारण मंत्री होने के बावजूद, यह जानकारी होने के बावजूद कि यह भ्रामक वीडियो है, डॉक्टर्ड है, गलत है, उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पे उसको बड़ी बेशर्मी से अपलोड किया। और यह पहला मौका नहीं है साथियों कि राहुल गांधी जी की छवि खराब करने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने ऐसे कई वीडियो सर्कुलेट किए हैं, तथ्यों को छेड़छाड़ कर, डॉक्टर करके। आपको तो याद है आलू से सोना, ये किसके शब्द थे? माननीय नरेंद्र मोदी जी के शब्द थे। राहुल गांधी दोहरा रहे थे गुजरात की एक रैली में। बड़े सुनियोजित तरीके से ये जो 18-18 घंटे जागते हैं ना, यही काम करने के लिए जागते हैं। डॉक्टर कैसे करना है, विपक्ष की भाषणों को कैसे ट्विस्ट करना है, छेड़ना है, तोड़ मरोड़ के पेश करना है, ये 18 घंटे जो जागकर काम करते हैं उनसे इस देश को अब सावधान रहना होगा। अब मैंने आज एक ट्वीट किया था कि good news of the day का एक प्रेस वार्ता है, तो गुड न्यूज ये है साथियों कि एक एफआईआर दर्ज हुई है जयपुर राजस्थान में इस डॉक्टर्ड वीडियो के खिलाफ, जिसमें हमारे नेता श्री राहुल गांधी को एक, उनकी एक छवि को धूमिल करने की साजिश रची गई। वो जो एंकर थे, माफी तो मांगी उन्होंने, जब वीडियो हटाया उसके बाद भी जो उनको बधाई संदेश ट्विटर पे आ रहे थे कि साहब आपने बड़ा अच्छा कार्यक्रम किया, उसको लाइक करे जा रहे थे। एक तरफ तो वीडियो हटा दिया, दूसरी तरफ अपने, अपनी बधाइयाँ स्वीकार कर रहे हैं कि जो आपने झूठ परोसा था बधाई हो आपको, वो अरे बहुत खुश हो रहे हैं, बार बार उसको लाइक कर रहे हैं। रात को, कल रात, परसों रात को ही उनकी गलती उन्होंने स्वीकार कर ली, उसके पश्चात भी बधाई स्वीकार करते रहे लोगों से, और लगातार भारतीय जनता पार्टी, जिसको कहते हैं ना जुगलबंदी चल रही हो, कि मैंने कुछ घंटों के लिए कुछ झूठ परोस दिया, आप सबने उस झूठ को आगे और प्रसारित कर दिया, फिर मैंने अपना वो झूठ हटा दिया ताकि मैं कानूनी कार्रवाई से बच जाऊँ। यह बात पहले भी हो चुकी है, <clears throat> तीन चार बार यह चैनल और एक आध चैनल और भी हमने उनको कानूनी नोटिस दिया, कार्रवाई की धमकी दी, तो फोन करके कहते हैं साहब गलती से हो गया, हटा देते हैं। लेकिन जो नुकसान होना होता है वो हो चुका होता है। देखिए साहब, आपके माध्यम से मैं पूरे देश के मीडिया को भी और खास तौर पे भारतीय जनता पार्टी को, मीडिया से हमारी क्या दुश्मनी, आप अपना काम करिए, हम अपना काम कर रहे हैं, बस शर्त यह है कि काम करते रहिए अपना। और आपका काम क्या है मैं आपको बताऊँ, मेरी इतनी औकात नहीं है, आप मुझसे ज्यादा समझते हैं। लेकिन इतना सबको समझ लेना चाहिए कि ये जो शराफत है ना, ये हमारा गहना है, बेड़ियाँ नहीं है। आप यह मान के चल लें, भारतीय जनता पार्टी यह मान के चल ले that our decency is our shackle. No, I am sorry, this is our ornament. हम चुप नहीं रहेंगे। आज के बाद एक व्यक्ति भी, और ये भारतीय जनता पार्टी विशेष तौर पे ध्यान से सुन ले, एक व्यक्ति भी हमारी पार्टी, हमारे नेता, हमारी विरासत के खिलाफ एक शब्द बोलेगा, एक तथ्य तोड़ मरोड़ के पेश करेगा, तो वो कई कई पीढ़ियों तक उनको याद रखना पड़ेगा। ये चेतावनी मान ले भारतीय जनता पार्टी तो उचित रहेगा। जिन सांसदों ने और अभूतपूर्व मंत्रियों ने इस वीडियो को अभी भी अपने सोशल मीडिया पर रखा है, वह भी आज सुन लें, बैठे होंगे हैदराबाद में, वह भी ध्यान से सुन लें।
देखते रहे हमारी कार्रवाई। आने वाले दिनों में उनके साथ कानून सम्मत कैसी कार्रवाई की जाती है, भारतीय जनता पार्टी नागपुर तक सबको याद रखा जाए। आपके सवाल का स्वागत है। A particular channel ran a story at 9 o'clock day before yesterday in which they doctored a video where our leader, Mr. Rahul Gandhi, was referring to the violence by the SFI on his Wayanad office. But they twisted it and presented it and televised it in a manner that it looked like he was condoning or he was forgiving the killers of Kanhaiya Lal in Udaipur. Most mischievous manner in which this channel ran this show. This was at 9 p.m. on the 1st of July. Within hours, in fact, within maybe 1 hour, some of us on Twitter, through social media, warned that channel and that anchor that this is a doctored video, out of context video. By then, a lot of BJP leaders had started sharing it on their social media. The channel accepted its mistake, withdrew the content from the social media. Yesterday, they apologized. But the damage, as I said, was done. And more irresponsible than the channels are the elected representatives, because they are under a constitutional oath. Very irresponsibly, very mischievously, somebody as senior in stature as the former I&B minister, Rajyavardhan Rathod, comes from my state, unfortunately, continued to share it, continued to upload it on his Twitter. And others also in the BJP, MPs, MLAs. So yesterday in Jaipur, Rajasthan, an FIR was registered against the channel. Because in the past also, this channel and, uh, there are a few other channels also, when we issue legal notice warning them of legal action, they call us up, say, sorry, it was a mistake, won't happen again, and it happens again. So I, I can say that some of them are repeat offenders. Uh, my friend, lawyer friend will agree with me, Mohammed. This particular episode acquires a very, very serious dimension because this involves communal harmony of the country. You cannot aggravate passions by doctoring videos.
and provoking people, provoking communities. Rahul Gandhi in Kerala was referring to the violence by SFI on his Wayanad office. The channel presented it in a manner, doctored it in a manner, so that it appears that he's talking about the killers of Kanhaiya Lal. That let's forgive them. He was trying to say that let's forgive SFI. He said it very, very clearly. But the channel doctored it and presented it in a manner that anybody could have got confused. And it was deliberate, it was mischievous. And it's some kind of a jugalbandi, some kind of a duet going on between the BJP and a section of the media. Because immediately the BJP leaders pick it up, their IT cell picks it up. So this FIR was registered against the channel, against the MPs and the senior leaders of the BJP. More action will follow. You will, we'll keep you informed. Bigger action. Because anybody who thinks that our, our decency is our shackle is sadly mistaken. It's our ornament. And we are free to take that ornament off and take legal action, appropriate, strong, stern legal action. Gone are the days when we'll continue to be decent because we've been watching the BJP, its IT cell. Enough is enough. You cannot hold the country to ransom. You cannot provoke passions. We will remind you of your Raj Dharma. We will remind you of your constitutional oath. Your questions, please.
ये किन नेताओं के खिलाफ क्या नाम के साथ दर्ज किया गया है मामला या
अभी चैनल और अन्य, अन्य में आपको मालूम पड़ ही जाएगा कौन-कौन है, उसमें नाम नहीं है, लेकिन आने वाले दिनों में और कार्रवाई की जा रही है उन तमाम नेताओं के खिलाफ जिनको कल हमारे महासचिव जयराम रमेश जी ने नड्डा जी के नाम पर एक पत्र लिखा, उनको समय दिया, वो समय आज समाप्त हो जाएगा। उसके पश्चात कठोर कानूनी कार्रवाई के कदम भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के खिलाफ भी उठाए जाएंगे।
चैनल का नाम है?
चैनल का नाम है
जो राम सिंह कस्दमा वाली एफआईआर है उसी का जिक्र कर रहे हैं सर।
जी।
एक सवाल, एक और सवाल है कि आपने कहा कि जब ये फर्जी खबर आई, जब ये फर्जी खबर आई उसके कुछ घंटे के भीतर ही आप लोग बहुत तेजी के साथ उसको रिप्लाई कर रहे थे सोशल मीडिया पे, आपने लीगल एक्शन की बात की।
Any, any, any more questions?
क्या आपको नहीं लगता कि ये बात काम CONGRESS PARTY को पहले से करना चाहिए था?
आप लोग देर से जागे हैं, बहुत सारा डैमेज हो चुका है?
नहीं साहब, हम देर से नहीं जागे, जो सरकार में बैठे हैं वो सोए हुए हैं। माफ कीजिएगा, मीडिया के कुछ साथी भी सोए हुए हैं और कुछ लोग ऐसे हैं जो जाग तो रहे हैं लेकिन सोने का अभिनय कर रहे हैं। हम तो जागे ही हुए हैं।
Thank you.
Thank you.